सुप्रभात बच्चों, आप सभी का स्वागत है Indian culture के फ्री ऑनलाइन एजुकेशनल वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग रिमझिम पाठ चार के प्रश्न उत्तर करेंगे। पापा जब बच्चे थे, सबसे पहले तुम्हारी बात। क, पापा ने जितने काम सोचे उनमें से तुम्हें सबसे दिलचस्प काम कौन सा लगता है, क्यों? उत्तर, मुझे वायुयान चालक बनना सबसे दिलचस्प काम लगा है, क्योंकि वायुयान चालक बनकर मैं आसमान में उड़ने का मज़ा ले सकता हूँ। ख, क्या तुम्हें भी घर में बताया जाता है कि तुम्हें बड़े होकर क्या करना है? कौन-कौन कहता है, क्या कहता है? उत्तर, हाँ, मुझे घर में भी बताया जाता है कि मुझे बड़े होकर क्या काम करना है। मेरी मम्मी कहती है कि मैं डॉक्टर बनूं, जबकि पापा कहते हैं कि मैं इंजीनियर बनूं। ग, अपनी मम्मी और पापा से बात करो कि जब वे बच्चे थे तब बड़े होकर क्या-क्या करने की सोचते थे। उत्तर, मेरे पापा जब बच्चे थे तब उन्हें खेलने में बहुत मज़ा आता था, इसलिए वह खिलाड़ी बनना चाहते थे। बाद में जब स्कूल में उन्होंने देखा कि सारे बच्चे टीचर का कहना मानते हैं तो उन्होंने टीचर बनने की सोची। फिर उन्हें लगा कि ड्राइवर बनने में तो बहुत ही मज़ा है, खूब घूमने को मिलेगा। फिर उन्होंने सोचा कि वह पुलिस वाला बनकर सब पर रौब गांठेंगे। घ, अपने घर के किसी भी एक सदस्य से उसके काम के बारे में जानकारी हासिल करो। पता करो उसके काम को किस नाम से जाना जाता है। उत्तर, मेरे अंकल एक ऑफिस में काम करते हैं, क्लर्क के नाम से जाना जाता है।
प्रश्न, उस काम को अच्छी तरह करने के लिए कौन-कौन सी बातें मालूम होनी चाहिए? उत्तर, उस काम को अच्छी तरह करने के लिए हिंदी और अंग्रेजी पढ़ना लिखना आना चाहिए, हिसाब किताब करना आना चाहिए, कंप्यूटर चलाने की जानकारी होनी चाहिए। प्रश्न, उन्हें अपने काम में किन बातों से परेशानी होती है? उत्तर, जब वह किसी एक काम को कर रहे होते हैं और बीच में कोई दूसरा काम लेकर पहुंच जाता है, तब उन्हें परेशानी होती है। कहानी से आगे। शुरू शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे। क, चौकीदार रात को भी काम करते हैं। इसके अलावा और कौन-कौन से कामों में रात को जागना पड़ता है? उत्तर, अस्पताल में काम करने वाले डॉक्टर और नर्सों को रात को जागना पड़ता है। ड्राइवर, पुलिस वाले, फौजी, कॉल सेंटर वाले को भी रात में जाकर काम करना पड़ता है। ख, क्या तुम किसी व्यक्ति को जानते हो जो एक से ज़्यादा तरह के काम करता है? उस व्यक्ति के बारे में बताओ। उत्तर, मेरे पड़ोसी अंकल एक से ज़्यादा तरह के काम करते हैं। वे सुबह-सुबह दूध बांटते हैं, फिर एक फैक्ट्री में ड्यूटी करने जाते हैं, शाम को गोलगप्पे की दुकान लगाते हैं। सोच विचार। अफसर के जाने के बाद पापा बहुत सोचते रहे। बताओ वह क्या-क्या सोच रहे होंगे। सही का निशान लगाओ। पहला, यह अफसर आखिर है कौन? गलत। दूसरा, अब मैं रोज-रोज अपना इरादा नहीं बदल सकता। सही। तीसरा, कुत्ता बनना बड़ा कठिन काम है। सही। चौथा, यह फौजी अफसर मुझ पर हंसा क्यों नहीं? बाकी सब तो हंसते हैं। सही।
पांचवा, इस अफसर को कुत्ता बनना नहीं आता, इसलिए मुझे बहका रहा है। गलत। छठा, मुझे पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं। सही। सातवां, मैं इंसान बनना चाहता हूँ। सही। अगर पापा ने कहा, अपना ठेला मैं स्टेशन के पास ही खड़ा करूँगा। क, अगर तुम पापा के जगह होती तो ठेला कहाँ लगाती? ऐसा तुमने क्यों तय किया? उत्तर, अगर मैं पापा की जगह होती तो बाजार में ठेला लगाती। ऐसा मैंने इसलिए तय किया क्योंकि बाजार में अधिक बिक्री होगी। ख, अगर तुम रेल में सफर करोगी तो तुम्हें प्लेटफॉर्म और रेलगाड़ी में कौन-कौन से लोग नजर आएंगे? उत्तर, प्लेटफॉर्म और रेलगाड़ी में मुझे मुसाफिर, कुली, टीटीई, सिपाही, सामान बेचने वाले आदि नजर आएंगे। परिवार, पापा के पापा को दादा कहते हैं। इन्हें तुम अपने घर में क्या कहकर बुलाओगी? इस प्रश्न का उत्तर बच्चों आप लोग भी मेरे साथ बोलेंगे। पापा के पापा दादाजी, माँ के पापा नाना जी, पापा की माँ दादी जी, माँ की माँ नानी जी, पापा के बड़े भाई ताऊ जी, माँ के भाई मामा जी, पापा की बहन बुआ जी, माँ की बहन मौसी जी, पापा के छोटे भाई चाचा जी, बहन के पति जीजा जी। तो बच्चों, इस प्रकार से हम अपने घर के रिश्तेदारों को अलग-अलग प्रकार से संबोधित करते हैं। इन्हें आप अपनी भाषा में किस प्रकार से बुलाते हैं, मुझे जरूर वीडियो में कमेंट दे करके बताएं। एक शब्द के बदले दूसरा। पापा को वायुयान चालक बनने की सूझी।
इसके बाद उन्होंने अभिनेता बनने की सोची। इसके अलावा वह जहाजी भी बनना चाहते थे। ऊपर के वाक्यों में उन्होंने और वह का इस्तेमाल पापा की जगह पर हुआ है। हम अक्सर एक ही शब्द को दोहराने की बजाय उसकी जगह किसी दूसरे शब्द का इस्तेमाल करते हैं। मैं, तुम, इस भी ऐसे ही शब्द हैं। क, पाठ में से ऐसे शब्दों के पाँच उदाहरण छांटो। उत्तर, पहला, पापा जब बच्चे थे तो उनसे अक्सर पूछा जाता था। दूसरा, उन्हें पक्का यकीन था कि बड़े होकर वह चौकीदार ही बनेंगे। तीसरा, उनका जवाब हर बार अलग-अलग होता था। चौथा, यह सचमुच समस्या थी। पांचवा, पापा ने पूछा, मुझे तो नहीं पता। ख, इनकी मदद से वाक्य बनाओ। उत्तर, उनसे, मैंने उनसे कुछ नहीं पूछा। उन्हें, कल उन्हें घर आना है। उनका, उनका खाना दे आओ। यह, यह मेरा घर है। उसे, उसे पढ़ना अच्छा लगता है। मुझे, मुझे चाय दो। मैं, मैं भी आऊँगा। तुम, तुम यहाँ आओ। इस, इस तरफ चलो। तो बच्चों, यहाँ पर आप अपने तरह से वाक्य को बना सकते हैं, इससे भी अलग। कौन किसमें तेज? सभी बच्चे और बड़े किसी ना किसी काम में माहिर होते हैं। कोई साइकिल चलाने में होशियार होता है तो कोई चित्र बनाने में तेज होता है। तुम्हारे दोस्तों और परिवार में कौन किस काम में माहिर है, उनके नाम लिखो।
आइए बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला, जो बढ़िया कहानी गढ़ सकते हैं, हमारे दादाजी और दादी जी। दूसरा, जो खूबसूरत कढ़ाई कर सकते हैं, दादी जी। तीसरा, जो कलाबाजियां खा सकते हैं, मेरा दोस्त सौरभ। चौथा, जो दूसरों की बढ़िया नकल उतार सकते हैं, मेरे चाचा जी। पांचवा, जो हाथ से बढ़िया स्वेटर बुन सकते हैं, दादी जी और माता जी। छठा, जो सबके सामने किसी चीज़ के बारे में दो मिनट तक बता सकते हैं, हमारे दादाजी और पापा जी। सातवां, जो कठिन पहेलियां सुलझा सकते हैं, हमारे दादाजी। आठवां, जो खुलकर जोर से हंस सकते हैं, दादाजी। नवा, जो तरह तरह की आवाज़ें बना सकते हैं, चाचा जी। दसवां, जो अंदाज से ही चीज़ों का सही माप या वज़न बता सकते हैं, दादाजी या दादी जी। ग्यारहवां, जो बढ़िया अभिनय कर सकते हैं, चाचा जी। बारहवां, जो बेकार पड़ी चीज़ों से सुंदर चीज़ें बना सकते हैं, भैया या दीदी, और कभी-कभी मैं खुद भी। तो प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर जो है आप अपने घर वालों के अनुसार दे सकते हैं कि कौन किस काम में ज़्यादा माहिर है। प्रश्न, तुम किन किन चीज़ों में माहिर हो, यह भी बताओ। उत्तर, प्यारे बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर आप सभी का अलग-अलग हो सकता है। किसी को खेलना पसंद हो सकता है, किसी को ड्राइंग बनाना पसंद हो सकता है, किसी को पढ़ना लिखना अच्छा लगता होगा, किसी को तबला बजाना अच्छा लगता होगा। ये सभी उत्तर जो है आप अपनी कॉपी में अलग-अलग अपने हिसाब से लिख सकते हैं। अगर आप मेरी बात पूछें तो मुझे ड्राइंग बनाने, क्रिकेट खेलने और गिटार बजाने में मैं बहुत ही तेज़ हूँ।
आगे कैसे थे पापा? नीचे लिखी पंक्तियां पढ़ो। इन पंक्तियों के आधार पर बातों की तुम पापा के बारे में क्या सोचती हो? क, पापा के पास जवाब हमेशा तैयार होता था। ऐसा लगता था कि पापा बहुत चतुर थे। ख, पापा का जवाब हमेशा अलग-अलग होता था। ऐसा लगता था कि पापा भ्रम में पड़ जाते थे। ग, मैं छोटे बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूंगा। ऐसा लगता है कि बच्चों को बहुत प्यार करते थे। घ, रात में करने के लिए होता ही क्या है, रात में मैं चौकीदारी करूंगा। ऐसा लगता है कि पापा हमेशा काम करना चाहते थे।